जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको सहानुभूति और समानुभूति में अंतर बताने का प्रयास करूँगा। अक्सर आप सहानुभूति और समानुभूति को एक ही अर्थों में समझ लेते हैं। तो पहले परिभाषा बताऊँगा, फिर उदाहरण से आपको समझा दूँगा। तो बात करते हैं सहानुभूति, यानी कि एक व्यक्ति के द्वारा दूसरे व्यक्ति या समूह के प्रति दया का भाव प्रकट करना सहानुभूति है। सहानुभूति में दूसरों के प्रति दया का भाव तो प्रकट करते हैं, लेकिन उसकी मनोदशा को नहीं समझ पाते हैं। वहीं बात करें समानुभूति यानी एम्पैथी, अर्थात दूसरों की पीड़ा, दुख एवं समस्या को स्वयं की पीड़ा, दुख या समस्या समझना ही परानुभूति है। ये दो प्रकार की होती है। पहला संज्ञानात्मक परानुभूति, यानी जहाँ हम समस्या और पीड़ा और दुख को समझते हैं, और वहीं भावनात्मक परानुभूति दूसरा, यानी न केवल समझते हैं बल्कि उस पर रिस्पॉन्स भी करते हैं। अब हम उदाहरण के तौर पर इसको समझते हैं। तो आइए देखते हैं। तीन व्यक्ति हैं, ए, बी और सी। ए के द्वारा 2020 में यूपीएससी का पहला अटेम्प्ट दिया गया है, जिसमें वो पहले अटेम्प्ट में असफल रहता है। और फिर 2021 आता है। 2021 में ए के द्वारा फिर से दूसरी बार प्रारंभिक परीक्षा का अटेम्प्ट दिया जाता है और जिसमें वो उत्तीर्ण हो जाता है। वहीं बी के द्वारा जो 2021 में पहली बार अटेम्प्ट देता है, लेकिन वो पहले अटेम्प्ट में you UPSC PT में फेल हो जाता है। चूँकि सी के द्वारा अभी तक एक भी अटेम्प्ट नहीं दिए गए हैं, तो बी ने जो पहला अटेम्प्ट दिया और ए के द्वारा जो पहला अटेम्प्ट दिया गया था 2020 में, चूँकि ए पहले अटेम्प्ट में अनुत्तीर्ण रहा था, तो ए बी के दुख को बहुत अच्छे से समझेगा, क्योंकि पीटी ना होने का दुख ए अच्छे से समझेगा। तो इसे कहेंगे यानी ए का बी के साथ समानुभूति है। वहीं बात करें बी और सी के मध्य, क्योंकि सी के द्वारा अभी तक कोई अटेम्प्ट नहीं दिया गया है, तो बी ने जो पहला अटेम्प्ट दिया उसमें उसका वो असफल रहा, तो सी का बी के साथ क्या हो जाएगी, सहानुभूति। क्योंकि सी ने अभी तक कोई अटेम्प्ट नहीं दिया, तो पीटी में क्वालिफाई ना होने का दुख क्या होता है वो उतना अच्छे से नहीं समझ पाएगा जितना ए उस दुख को यानी उसकी मनोदशा को समझ पाएगा। तो यानी कि सी का बी के साथ सहानुभूति है और वहीं ए की बी के साथ समानुभूति है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, और यदि पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए और कमेंट करना ना भूलें। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।